नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से हमारे University Update यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, ये वीडियो उन सभी स्टूडेंट्स के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होने जा रही है जो दिल्ली यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेने जा रहे हैं पीजी कोर्स के अंदर, क्योंकि दोस्तों एक बहुत बड़ी अपडेट दी है यहाँ पर दिल्ली यूनिवर्सिटी ने, तो इसको आपको बताना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो बिल्कुल ये जो वीडियो है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, तो अभी से वीडियो को लाइक कर देना, जो चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, क्योंकि यहाँ पर आपको सभी यूनिवर्सिटी की अपडेट अप टू डेट मिलती रहती है। तो बिल्कुल दोस्तों देखिए यहाँ पर इन्होंने करा क्या है दिल्ली यूनिवर्सिटी ने, अब जो आपका जो इन्फॉर्मेशन बुलेटिन था उसको दोबारा से रिवाइज किया गया है, उसके अंदर जो भी इंपॉर्टेंट अपडेट्स है उसको दोबारा से अलग करके फिर से इसके अंदर डाला गया है। समझ गए किस कहाँ पर रखा, ये कहाँ पे आपको मिल, मिलेगी, ये जो पीडीएफ है ये आपको एडमिशन ब्रांच की मेन साइट पे मिल जाएगी, या तो आपको हम इसको TELEGRAM CHANNEL पर डाल देंगे, वहाँ जाके भी आप इसको अच्छे से पढ़ सकते हो। देखिए उसके अंदर करा क्या है इन्होंने, बहुत बड़ा मतलब इस, इस बार थोड़ा सा इन्होंने अच्छा किया है काम, मैं भी कहूँगा। पहले क्या था, दिल्ली यूनिवर्सिटी में जितनी भी सीट्स होती थी जो कॉलेज में मिलती थी और किस कैटेगरी में कितनी थी, क्या उसकी एलिजिबिलिटी थी, क्या सिलेबस था, सबको अलग-अलग कर रखा था। पर यहाँ पर इन्होंने एक बार ये अच्छा काम किया है, इन सभी को आपने देख सकते हैं कि इन्होंने एक ही पूरी पीडीएफ में इनको बना दिया है, एक ही पीडीएफ में इन्होंने सब चीज़ को यहाँ पर मेंशन किया है। समझ गए। तो एक पीजी की तरफ से एक बहुत बड़ी, हाँ जितना ही जैसे यहाँ देख सकते हैं लिस्ट ऑफ प्रोग्राम, पर अगर आप एडमिशन ब्रांच की मेन साइट पे जाएंगे तो उनकी जो पीजी की लिस्ट है वो अलग-अलग इन्होंने पार्ट में डिवाइड कर रखा है, तो स्टूडेंट को ढूंढने में काफ़ी डिफिकल्टी होती थी। पर इस बार क्या किया है दिल्ली यूनिवर्सिटी ने, अपडेट करा है, सभी चीज़ को एक ही पीडीएफ के अंदर इन्होंने कन्वर्ट कर दिया है। तो जैसे कि list of post graduate course जो भी आपके प्रोग्राम आते हैं उसमें दिया है कि देखिए डिपार्टमेंट क्या है इनके पास और उसमें प्रोग्राम क्या इनको अवेलेबल कराएंगे, कौन सी फैकल्टी होगी और एडमिशन किस प्रकार से लेंगे, ये मेरिट में लेंगे, एंट्रेंस में लेंगे या मेरिट एंट्रेंस बोथ में लेंगे। तो इन्होंने एक ही में सब चीज़ बताया। पर इसको आप जब पहले देखेंगे तो इसको आप देखने के लिए आपको साइट पे जाना पड़ेगा और अलग-अलग हर चीज़ देखनी पड़ेगी। समझ गए, ये हो गया आपका बिल्कुल क्लियर है। उसके बाद इन्होंने हर कोर्स की जो भी सीट है वो बताई हुई है। जैसे कि देख सकते हो कि स्पेशल एजुकेशन में जो मेंटल रिटार्डेशन का जो कोर्स होता है, मतलब स्पेशल बी, स्पेशल एजुकेशन में जो बीएड करते हैं उनकी जो टोटल सीट है और किस कॉलेज में कितनी है। जैसे कि लेडी इरविन कॉलेज है तो लेडी इरविन कॉलेज में जो एमआर से बीएड करते थे उनको कितनी सीट दी गई है, जैसे कि थर्टी एट सीट है टोटल। और इसके अंदर इनकी अंडर के जो जितने भी अनरिजर्व कैटेगरी के बंदे हैं उनको कितनी दी गई हैं, एससी कैटेगरी के बंदे उनको कितनी दी गई हैं, एसटी वालों को कितनी दी गई हैं, उनको कितनी दी गई हैं। पर इसको अगर आप पहले चेक करते थे तो हर किसी को अच्छे से नहीं समझ आता था क्योंकि अलग-अलग चीज़ें थी। पर इसको एक बार इसी में ऐड किया है तो काफ़ी अच्छा है, समझ गए। और कैटेगरी भी दी रखी है, जैसे कि एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया देख सकते हैं, कैटेगरी ए, कैटेगरी टू, इसमें दिया हुआ है पचास परसेंट मार्क्स साइंस, सोशल साइंस वाले या ह्यूमैनिटीज़ वाले पचास परसेंट उनको चाहिए, जो साइंस फील्ड से उनको फिफ्टी फाइव चाहिए, और जो भी आप कोर्स लेंगे उसके अंदर टू हंड्रेड मार्क्स चाहिए। ये सभी बीएड की जो नॉर्मल चीज़ें हैं वो मैंने आपको बता दी, समझ गए ना। और बीएड वाले जितने भी स्टूडेंट जो स्पेशल एजुकेशन से कर रहे हैं, बीएड एमआर या वीआई से, तो एक बार कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताना। अगर आपको इससे कुछ और इन्फॉर्मेशन चाहिए हटकर स्पेशल एजुकेशन की तो ज़रूर बताना, हम आपको और अच्छे से इसको बताएंगे, समझ गए। अब इसके बाद जब देखते हैं कि इसके अंदर कोर्स हैं जी, पैडागोजी कोर्स लगे हुए हैं, और बीएड विजुअल एम्पेयरमेंट में बत्तीस सीटें हैं, एमआर में थर्टी एट सीटें हैं। नॉर्मल बीएड की बात करें तो नॉर्मल बीएड आ गया आपका, जिसमें कि चार सौ अड़तीस टोटल सीट हैं। जैसे कि आपको चार आपको कॉलेज जो हैं यहाँ पर प्रोवाइड होते हैं, जैसे कि Lady Irwin college, C I department of education का जो मेन कैंपस का जो फैकल्टी है हमारी, सेंट्रल इंस्टीट्यूट ऑफ एजुकेशन, यहाँ पे देखिए कितनी सीटें, एक सौ पच्चीस सीटें हैं, पचास जनरल की, एससी की उन्नीस, नौ एसटी की, चौबीस, ओ थर्टी फोर ओबीसी की और तेरह ईडब्ल्यूएस की। तो इन, इन्होंने इस बार सब कुछ एक ही में मर्ज किया, तो काफ़ी अच्छा लग रहा है देखने में भी और सही से इसको पढ़ने में भी अच्छा लगता है। और हर चीज़ अलग अलग होती है तो हमको देखने में भी काफ़ी टाइम लग जाता है और काफ़ी टाइम वेस्ट होता है। एलिजिबिलिटी और उसमें कितने मार्क्स चाहिए वो दे रखा है। पैडागोजी कोर्स के अंदर आपको जो ले रहे हैं वो दो सौ मार्क्स की आपने पढ़ी होनी चाहिए, बारह क्रेडिट पॉइंट की होनी चाहिए यूजीसी गाइडेंस के अनुसार। समझ गए। बीएड की भी कुछ इन्फॉर्मेशन है जो कि आपको जाननी ज़रूरी है। अगर आप बीएड करते हैं तो आपको जाननी ज़रूरी है। जो बीएड वाले देख रहे हैं वो बीएड वाले ज़रूर वीडियो को लाइक करते हैं यार। अगर बीएड वाला जो भी स्टूडेंट है जो भी स्पेशल से किसी से भी कर रहा है तो एक बार कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताना कि हम बीएड स्पेशल से हैं, तो आपको बीएड स्पेशल की भी अच्छे से जानकारी मिल जाएगी। तो मास्टर्स की कोर्स पे आ जाते हैं। बीएड का मैंने बता दिया, स्पेशल बीएड का भी बता दिया आपको मैंने। और यहाँ से ना मास्टर के कोर्स शुरू होंगे, जैसे कि हिंदी, हिंदुस्तानी म्यूज़िक वोकल। तो मैं डायरेक्ट एम एस एम ए पे ले आता हूँ, जितने भी एम ए हिंदी वाले स्टूडेंट हैं। तो थर्टी फोर, फोर्टी फोर पे जाओगे आप तो आपको एम ए हिंदी का मिल जाएगा। ये देखो M A Hindi, M A Hindi, M A Sanskrit. तो एम ए संस्कृत का देख लो। देखो एम ए संस्कृत में आपको यहाँ दिया हुआ है कि यहाँ पर एडमिशन कैसे होता है, बोथ कैटेगरी में होता है, मेरिट और एंट्रेंस दोनों में। मेरिट में केवल वही स्टूडेंट यहाँ पर पार्टिसिपेट कर सकते हैं जिन्होंने दिल्ली यूनिवर्सिटी से पढ़ाई करी है बीए ऑनर्स संस्कृत में, अन्यथा कोई और यूनिवर्सिटी का बच्चा यहाँ पे एडमिशन नहीं ले सकता मेरिट के अंदर। एंट्रेंस में आप पेपर निकालिए, एडमिशन लीजिए, कोई दिक्कत नहीं, पर मेरिट में केवल वही स्टूडेंट कंसिडर किया जाएगा जो दिल्ली यूनिवर्सिटी से किसी भी कॉलेज से बीए ऑनर्स संस्कृत में किया है। क्लियर है? अब इसके अंदर देख लो, इसके अंदर कॉलेज कितने सारे आ गए, ये सभी कॉलेज हैं। और मेरिट में कितनी सीट हैं, एंट्रेंस में कितनी सीट हैं, जनरल के लिए कितनी है, एससी के लिए कितनी है, एसटी की कितनी है, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस। इसको मैंने वैसे भी चैनल पर बताया हुआ, हर कोर्स के लिए मैंने अलग-अलग बताया है, पर यहाँ पर इन्होंने जब एकदम रिवाइज करके अच्छे से और बताया तो काफ़ी अच्छा लगता है देखने में भी। तो हर कोर्स के लिए इन्होंने अच्छे से बताया। तो मैं आपको एम ए हिंदी, ये देख सकते हो। चवालीस पे जाओगे ना जब आपको मिल जाएगा एम ए हिंदी वाले जितने भी स्टूडेंट हैं हमारे, तो मेरिट और एंट्रेंस दोनों तरीके से एडमिशन होते हैं। ये सभी कॉलेज इसके अंदर दिए हुए हैं और काफ़ी इसके अंदर गर्ल्स कॉलेज भी हैं और बॉयज़ कॉलेज बॉयज़ कॉलेज भी हैं। तो घबराना मत, उनके अंदर थोड़ा जो ना वुमेन दे रखा। देखो इन्होंने ये भी अच्छा सा किया एक बार, काफ़ी स्टूडेंट्स को नहीं पता रहता था कि आखिर कौन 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 सा कॉलेज कौन सा है, तो इन्होंने ये भी वुमेन वुमेन करके लगा दिया है। बहुत बढ़िया करा है इन्होंने, समझ गए। तो काफ़ी बढ़िया है, तो इसे देख सकते हो आप। जैसे कि यहाँ पर जो है विवेकानंद कॉलेज है, ये वुमेन कॉलेज है, ये शाहदरा में पड़ता है, ये वुमेन कॉलेज है, तो उसके अंदर इन्होंने लगाया नहीं है, वैसे ये वुमेन कॉलेज है विवेकानंद कॉलेज, समझ गए। बाकी सारा बढ़िया है, इन्होंने इस बार काफ़ी अच्छे से किया अपडेट। और कोर्स की जो आपकी सीट है वो भी देख सकते हो, मेरिट में कितनी है, एंट्रेंस में कितनी है, सभी अच्छे से बताया हुआ है। बाकी कोई डाउट होगा तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करना। और ये कैटेगरीज हैं कि किस कैटेगरी में आपको कैसे एडमिशन मिलेगा। और I hope आप सभी ने फॉर्म फिल भी किया होगा, क्योंकि फॉर्म फिल की काफ़ी लेट डेट आगे चली गई है और अभी भी फॉर्म फिल ही हो रहे हैं, समझ गए। I think मुझे डेट इसकी याद नहीं है, वैसे अगर फॉर्म भरे रहे तो बच्चे भर ही रहे होंगे, समझ गए। मेरिट की देख लीजिए चलिए कि मेरिट में इन्होंने क्या बोला है कि आठवीं प्रेफरेंस लगेगी और बीए ऑनर्स हिंदी लगेगी, जो भी यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली से किए हैं। और परसेंटेज दिए कि मिनिमम सिक्सटी फाइव परसेंट होनी चाहिए जनरल में, समझ गए। ये सब इसके अंदर चीज़ें हैं और यही सभी मैं आपको एक बार बता रहा था, क्योंकि काफ़ी स्टूडेंट्स अलग-अलग हर चीज़ देखते हैं, समझ नहीं आती, पर एक ही पीडीएफ में उनको मिल जाता है तो काफ़ी अच्छे से समझ जाते हैं। तो ये सभी आप सभी को बतानी थी। बाकी कोई और डाउट होगा, और इस बार जो एंट्रेंस होने जा रहा है बहुत बड़े स्तर पे एंट्रेंस होगा, क्योंकि काफ़ी स्टूडेंट दिल्ली यूनिवर्सिटी में आने वाला है, तो कंपटीशन बढ़ेगा और जेएनयू में भी कंपटीशन बढ़ेगा, तो काफ़ी दिक्कतें हैं, पैटर्न चेंज हुआ है, हर चीज़ चेंज हुई है, तो आप सभी को समझना भी बहुत ज़रूरी है, समझ गए। जो भी आपका दोस्त साथी जो भी तैयारी कर रहा है, किसी भी कोर्स की पीजी में एडमिशन ले रहा है या यूजी में एडमिशन ले रहा है, तो उनको अपडेट हर चीज़ को करते रहिए, क्योंकि अब जो चीज़ें हो रही हैं काफ़ी नई हो रही हैं, पहले से मुकाबित जो अब चीज़ें हैं वो नहीं है, क्योंकि एडमिशन जितने भी हो रहे हैं वो एंट्रेंस के माध्यम से हो रहे हैं, तो आप सभी को हर चीज़ को जानना ज़रूरी है, समझ गए साथियों। तो बिल्कुल आज की वीडियो को हम यहीं एंड करते हैं, और आप सभी जितने भी स्टूडेंट्स न्यू वीडियो देख रहे हैं, University Update चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि यहाँ पर आपको सभी यूनिवर्सिटी की अपडेट अप टू डेट मिलती रहती है। बिल्कुल आज की वीडियो को हम यहीं एंड करते हैं। जय हिंद, जय भारत।